हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel study our life में। तो अभी बिहार एसएससी के eduteria के बुक से जो practice set हमारा चल रहा है, practice set नंबर आज हम चौदह को देखेंगे। इसके बाद एक और practice set आएगा पंद्रह नंबर, उसके बाद फाइनली आपका eduteria का practice set समाप्त हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। और जीके जीएस का इसमें हम सिर्फ डिस्कशन देखेंगे, जीके जीएस हम सिर्फ करेंगे इसमें। और रहा मैथ और reasoning की बात, तो मैथ और reasoning आपको हम अपने Telegram चैनल पे pdf के माध्यम से दे देते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, तो वहाँ पे जाके आप लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपका कि अभी हाल ही में अपने प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो हाल ही में अपने प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला देश का जो पहला राज्य बना है वो राजस्थान बना है। राजस्थान जो है उसकी एक योजना है चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। कौन सी योजना? चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। और इसके तहत क्या किया जाएगा कि सभी परिवार, प्रत्येक परिवार की जो उनको बीमा दिया जाएगा और यह राज्य जो है भारत में पहला बन गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, आठ मार्च 2022 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम क्या था? तो 8 मार्च को महिला दिवस के रूप में मनाते हैं और आ, इसका जो 2022 का थीम था वो था gender equality today for sustainable tomorrow. Gender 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 equality today for sustainable tomorrow, ये इसका 2022 का थीम था। और इस बार महिला दिवस का रंग पर्पल ग्रीन है। कैसा है? पर्पल ग्रीन और सफ़ेद तय किया गया था, ठीक है। और जिस जिसमें कि पर्पल जो है वो न्याय और गरिमा का प्रतीक था, जबकि हरा रंग जो है वो उम्मीद और सफ़ेद क्या शुद्धता का प्रतीक बताया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तीन, हाल ही में किस मंत्रालय ने डोनेट ए पेंशन पहल शुरुआत की है? तो डोनेट ए पेंशन पहल की शुरुआत जो किया है ना वो श्रम मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। और इसमें जो है केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने सहायक कर्मचारी की पेंशन बनाने में और उसमें योगदान देने के लिए पीएम पीएमएसवाईएम एक योजना है, उसके तहत क्या किया है, डोनेट ए पेंशन कार्यक्रम की शुरुआत की है। अगला देखिएगा, हाल ही में किस देश में जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत की गई है? तो जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए कौन सी पहल? हरित पहल। कहाँ किया गया है? सऊदी अरब में। ऑप्शन नंबर डी, सऊदी अरब द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरे से निपटने के लिए हरित पहल यानी कि ग्रीन इनिशिएटिव की शुरुआत की गई है। और इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया है कि कार्बन उत्सर्जन को कम करना, प्रदूषण और भूमि संरक्षण को कम करना, समुद्री जीवों को संरक्षित करना, ये तीन इसका उद्देश्य है।
प्रश्न नंबर पाँच है कि भारतीय नौसेना भारतीय नौसेना ने भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों के शिपमेंट के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो भारतीय नौसेना के द्वारा ऑक्सीजन से भरे कंटेनर के शिपमेंट के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया है और वो ऑपरेशन है आपका ऑपरेशन समुद्र सेतु। और ये जो है ऑपरेशन समुद्र सेतु कार्यक्रम ये नौसेना के द्वारा शुरू किया गया है। इसमें जो है ऑपरेशन में अपने सात युद्धपोत तैनात किए गए हैं जो विदेशों से तरल ऑक्सीजन और अन्य चिकित्सीय सामग्री लाने में का काम करेगा और मई 2021 में लगाया गया था ये। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर छः, किस राज्य सरकार ने पौधारोपण को बढ़ावा देने के लिए अंकुर योजना को शुरू किया है? तो अंकुर योजना जो है ये राज्य सरकार के द्वारा शुरू हुआ है पौधारोपण को बढ़ावा देने के लिए और इस योजना को शुरू करने वाला राज्य है आपका मध्य प्रदेश राज्य। मध्य प्रदेश सरकार ने पौधारोपण को बढ़ाने के लिए अंकुर योजना की शुरुआत की है और इस योजना का जो उद्देश्य रखा है वो उद्देश्य है कि राज्य में हरियाली को बढ़ाना, प्रकृति में आए असंतुलन को रोकना। अगला देखते हैं बुद्धा इन गांधारा पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं बुद्धा इन गांधारा, इसके लेखक हैं सुनीता द्विवेदी। सुनीता द्विवेदी। अगर हम बात करते हैं स्वाति, ये अगर हम बात करें चेतन भगत की, तो चेतन भगत की एक पुस्तक है वन अरेस्ट मर्डर, है ना, वन अरेस्ट मैटर मर्डर, ये जो है चेतन भगत की पुस्तक है। और रोमिला थापर की एक पुस्तक है, उसका नाम है वॉइस ऑफ डिसेंट। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। अगला प्रश्न है आपका कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा वर्ष 2021 का तेरह इकतीसवां बिहारी पुरस्कार किस साहित्य को दिया गया? तो ये इकतीसवें नंबर का बिहारी पुरस्कार था, ये दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा और इस बार जो दिया गया है वो मधु कनकारिया को दिया गया है 2021 का इकतीसवां बिहारी पुरस्कार। और ये जो है राजस्थान के हिंदी साहित्यकार हैं मधु कनकारिया और इनकी जो पुस्तक है हम यहाँ थे, हम यहाँ थे के लिए इन्हें दिया गया है ये पुरस्कार, ठीक है। और इसके साथ साथ के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान ये सभी जारी किया जाता है। भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला green solar energy harnessing plant शुरू किया है? तो भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला सोलर एनर्जी हार्नेसिंग प्लांट शुरू किया है? तो वो आपका सिक्किम में किया गया है, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय सेना ने आईआईटी मुंबई के सहयोग से, किसके? आईआईटी मुंबई के सहयोग से सिक्किम में पहला green solar energy harnessing plant शुरू किया है। और ये प्लांट जो है वेनेडियम आधारित बैटरी तकनीक का उपयोग कर, करता है और इसमें जो है वो 16,000 फीट ऊंचाई पर बनाया गया है। और इस प्लांट की अगर क्षमता की बात करें तो छप्पन के वी है, ठीक है।
अगला देखते हैं दस नंबर, निम्नलिखित में से किसे मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब दिया गया? तो मिस वर्ल्ड 2021 का जो खिताब दिया गया है ये कैरोलिना बिलवास्का को दिया गया है। एडलिन सॉरी ये option number C Karolina Bielawska, ये कहाँ की रहने वाली है? तो ये पोलैंड की है और इन्हें 2021 का मिस वर्ल्ड चुना गया है। और मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का शुरुआत कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी शुरुआत हुई थी। और एक प्रश्न इससे और बनता है कि जो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता है ये कहाँ पे आयोजित किया जाता है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, नीरज गुप्ता संबंधी सॉरी नीरज गुप्ता समिति का संबंध निम्न में से किससे है? तो नीरज गुप्ता समिति जो है इसका संबंध कैशलेस लेन देन से है। कैशलेस लेन देन से नीरज गुप्ता समिति का संबंध है। केंद्र सरकार ने आर आरबीआई के द्वारा कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए नीरज गुप्ता समिति का संगठन गठन किया है। बारह नंबर है, निम्न में से कौन सा बैंक ऋण सुविधा तथा क्रेडिट कार्ड सुविधा उपलब्ध नहीं करता है? तो भुगतान बैंक जो है एक लाख रुपए तक की जमाएं स्वीकार करता है और यह ऋण सुविधा और क्रेडिट कार्ड सुविधा उपलब्ध नहीं करता है, केवल डेबिट कार्ड सुविधा उपलब्ध कराता है भुगतान बैंक। तेरह नंबर देखिए, निम्न में से कौन सा उत्पादन के साधन नहीं है? तो ऑप्शन है आपका उद्यमशीलता, पूंजी, श्रम और कच्चा माल। तो उत्पादन का जो साधन नहीं है वो कच्चा माल नहीं है। उत्पादन के चार ही साधन हैं, एक तो पूंजी है जिसको हम लोग मुद्रा कहते हैं, उसके बाद श्रम है और भूमि है और उद्यमशीलता हो जाएगा, ठीक है, उद्यमशीलता। तो तीन तो है उद्यमशीलता, पूंजी, श्रम और एक हो गया आपका भूमि, ठीक है, ये चार ही उत्पादन के साधन हैं। चौदह नंबर देखिए, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब की गई? तो कृषि मूल्य आयोग की जो स्थापना किया गया वो उन्नीस सौ पैंसठ में। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी और इसका उद्देश्य रखा गया कि कृषिगत, किसके लिए? कृषिगत उपजों की कीमत में, उपजों की कीमत में सॉरी उपज की कीमत पर सरकार को सलाह देना और उन्नीस सौ पचासी में कृषि मूल्य आयोग का नाम बदलकर कृषि लागत और मूल्य आयोग कर दिया गया। ये भी याद रखिएगा, कब? उन्नीस सौ पचासी में। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह, किसी वस्तु का अधिकतम भार क्या होगा? तो किसी वस्तु का अधिकतम भार होगा वो जो होगा पृथ्वी के ध्रुवों पर होगा। कहाँ पे? पृथ्वी के ध्रुव पर होगा। ऑप्शन नंबर बी। किसी वस्तु का भार विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है जबकि पृथ्वी के ध्रुव पर अधिकतम होता है और ऐसा गुरुत्वाकर्षण बल की तीव्रता में क्षेत्रानुसार भिन्नता के कारण होता है।
अगला है सोलह नंबर, एक जैव पद्धति जिसमें प्रसरव ध्वनि का उपयोग किया जाता है वो सोनोग्राफी है। सोनोग्राफी एक जैव पद्धति है जिसमें कि पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग किया जाता है और अल्ट्रासोनिक में पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग आंतरिक अंगों की जांच जैसे मांसपेशी, जोड़ का हो गया, रक्त नालिका, इस गठिया उपचार में किया जाता है। सत्रह नंबर प्रश्न देखते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न है आपका कि टेप रिकॉर्डर ध्वनियों को किस रूप में रिकॉर्ड करता है? तो टेप रिकॉर्डर जो होता है ना वो ध्वनि को चुंबकीय ऊर्जा के रूप में रिकॉर्ड करता है, चुंबकीय ऊर्जा के रूप में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। टेप रिकॉर्डर ध्वनि को चुंबकीय ऊर्जा के रूप में रिकॉर्ड करता है और टेप रिकॉर्डर के टेप पर लौह चुंबकीय पदार्थ का लेपन भी चढ़ा होता है। अगला अठारह नंबर है, पारा तापमापी तापमापन की सीमा क्या है? तो पारा तापमापी में जो तापमापन की सीमा होती है वो माइनस उनचालीस डिग्री से लेके तीन सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर हम बात करें मानव शरीर के तापमान को मापने हेतु पारा तापमापी जो होता है वो पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट से लेके 110 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच कार्य करता है। अब देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न। उन्नीस नंबर प्रश्न है आपका कि विशिष्ट ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विशिष्ट ऊर्जा का मात्रक जो होता है जूल पर किलोग्राम पर केल्विन होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल करेक्ट है। विशिष्ट ऊष्मा क्या क्या होता है? तो यह किसी पदार्थ के जो विशिष्ट ऊष्मा और ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के इकाई द्रव्यमान में एकांक ताप वृद्धि उत्पन्न करती है, उसे विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। बीस नंबर प्रश्न देखिए, भारत में एसी विद्युत धारा की आवृत्ति अधिकतम होती है। तो एसी विद्युत धारा की जो आवृत्ति होती है वो 50 हर्ट्ज से क्या होती है, अधिकतम होती है, है ना। और यूएसए में एसी विद्युत धारा की आवृत्ति की बात करें तो 60 हर्ट्ज होती है यूएसए में। 21 नंबर देखिए, पाँच नंबर पर 21 नंबर में 5 ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में होकर जी ए 1.5 वोल्ट के सेल से जुड़े हैं, परिपथ की धारा का मान क्या होगा? तो आपको याद होगा एक फॉर्मूला कि आर का एक के बराबर क्या हम लोग एक एम्पियर बराबर कैसे निकालते हैं, R one plus R two plus R three, ये इसका विद्युत धारा निकालने का श्रेणीकरण का एक फॉर्मूला होता है। और इस पे जब हम निकालेंगे तो कितना, तीन ओम के लिए बोल रहे हैं ना, तो तीन पाँच ऐड करेंगे तो पंद्रह ओम हो जाएगा आपका, पंद्रह ओम निकल के आएगा। और भी बराबर हमारे पास कितना, यानी कितना दिया हुआ, वन पॉइंट फाइव वोल्ट दिया हुआ है। अब विद्युत धारा के फार्मूला पर इसे निकालेंगे तो निकल के आएगा zero point one ampere. Option number C इसका करेक्ट आंसर है।
बाईस नंबर है कि 90 डिग्री पर झुके दो समतल कोण दर्पण के बीच कुल कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो 90 डिग्री पर झुके दो समतल दर्पणों के बीच का जो प्रतिबिंब बनेगा वो तीन, कितना? तीन बनेंगे, है ना, तीन बनेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर तेईस, मानव शरीर का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? तो मानव शरीर का जो ब्लड बैंक होता है वह स्प्लीन को कहते हैं। स्प्लीन मतलब प्लीहा को कहा जाता है। और यह जो है शरीर के बाएं फेफड़े के नीचे पाई जाती है, जिसमें क्या होता है, मृत आरबीसी होता है, इसमें मृत आरबीसी संग्रहित होता है। अगला देखते हैं चौबीस नंबर, किस शैवाल के नियमित सेवन से घेंघा रोग नहीं होता है? तो इसमें ये जो दिया है option number B Laminaria. Laminaria समुद्री शैवाल है जिसमें आयोडीन की प्रचुर मात्रा पाया जाता है और ऐसे तत्व जो शरीर में थायराइड हार्मोन्स बनाते हैं, तो ऐसे तत्व यही है। उसके बाद ऐसा शैवाल में आयरन पोटेशियम की अधिक मात्रा भी इसमें पाया जाता है लेमिनेरिया में। पच्चीस नंबर है कि वायु प्रांगण सामान्यतः देखा जाता है, तो वायु प्रांगण सामान्यतः देखा जाता है घास में। पुष्पों में वायु द्वारा होने वाला प्रांगण को वायु प्रांगण कहते हैं, तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। छब्बीस नंबर है, शरीर में आंतरिक ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर होकर भंडारित करता है, तो इस प्रश्न का आंसर है यकृत में। देखिए यकृत जो है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और इसका जो प्रमुख कार्य होता है वो रक्त में उपस्थित अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में परिवर्तित करके संचित रखना, ये इसका प्रमुख कार्य होता है। सत्ताईस नंबर है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पादन कौन से हैं? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो उत्पादन बने होते हैं वो होता है इसमें ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन। ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं अट्ठाईस नंबर, इनमें से कौन सी एक स्वैच्छिक क्रिया नहीं है? तो स्वैच्छिक क्रिया जो इसमें से नहीं है वो है दिल की धड़कन। दिल की धड़कन स्वैच्छिक क्रिया नहीं है बल्कि एक अनैच्छिक क्रिया है। अगला प्रश्न देखते हैं, जंतु का कौन सा समूह विशेष रूप से या मुक्त रूप से रहने वाली समुद्री जीव है? तो ये हो जाएगा इकिनोडर्मेटा। ये जो है इकिनोडर्मेटा, ये जो है संघ के सभी जंतु समुद्री होते हैं इस संघ के, और इस संघ के जीव में जल संवहन तंत्र पाया जाता है। और इन जंतुओं की जो त्वचा होती है वो कांटों से आच्छादित होती है। और इस संघ के प्रमुख जीव की बात अगर हम करें तो वो तारा मछली होता है, स्टारफिश जिसको बोलते हैं, ब्रिस्टल स्टार होता है, समुद्री अर्चिन होता है। ये सभी इसी समूह के जंतु होते हैं, सॉरी जीव होते हैं। अगला देखते हैं तीस नंबर, निम्न में से कौन सा एक कोशिकीय जीव नहीं है? तो एक कोशिकीय जीव एंगेरिक्स नहीं है, कुनेन सॉरी ये एंगिरेक्स जो है एक कोशिकीय जीव नहीं है बल्कि ये कैसी जीव है, बहुकोशिकीय जीव है।
और एक कोशिकीय की अगर हम बात करें तो इसमें साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, पैरामेशियम ये सभी कोशिकीय जीव का उदाहरण है। इकतीस नंबर है, सिनकोना पादप के किस भाग से कुनेन प्राप्त होता है? तो सिनकोना ये छाल से प्राप्त हो जाता है। कुनेन सिनकोना पादप के छाल से प्राप्त होता है। और हम बात करते हैं लौंग फूल की कली से प्राप्त होता है। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें दिया है केंद्रिका फेलिक फोंटोना सही है, पुनरावर्तन सिद्धांत अर्नस्ट हैकेल ये भी सही है, पेनिसिलिन वाल्थेयर फ्लेमिंग ये आपका जो है सही नहीं है। इसमें इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसकी अगर हम बात करें पेनिसिलिन का तो ये हो जाएगा आपका, मिनट, पेनिसिलिन का क्या हो जाएगा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग हो जाएगा, ना कि वाल्थेयर फ्लेमिंग होगा, ठीक है। और चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, ये करेक्ट है। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि जर्मनी ने वर्साई की संधि का उल्लंघन कब किया? तो जर्मनी ने वर्साई की संधि का जो उल्लंघन किया था 1935 में। इस संधि को आरोपित संधि के नाम से भी जाना जाता है, आरोपित संधि। और वर्साई की जो संधि हुई थी वो 28 जून 1919 को जर्मनी के साथ हुई थी। और संधि के तहत जर्मनी की जो एक लाख सेना थी, एक लाख तक सीमित सेना थी इसमें, उसे वायुसेना तथा पनडुब्बी रखने का अधिकार छीन लिया गया था और जर्मनी के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों ने आपस में बांट लिए थे। और इसी संधि में द्वितीय विश्व युद्ध का भी मतलब वो शुभारंभ हो गया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गांव में आयोजित होने वाली प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है वो गांव में आयोजित होने वाली प्रथम अधिवेशन थी, उसकी अध्यक्षता किए थे। और ये अध्यक्ष अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में। कहाँ पे हुआ था? फैजपुर में, है ना। ये पहली बार गांव में हुआ था अधिवेशन। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किस जेल में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दिया गया था? तो इन तीनों को जो लाहौर जेल में फांसी दिया गया था। कहाँ पे? लाहौर जेल में। कब दिया गया था? तेईस मार्च को, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को इन तीनों को जो है वो लाहौर के जेल में फांसी दे दी गई थी। अगला है, अनुशीलन समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो अनुशीलन समिति का जो गठन है ये किया गया था बी मिश्रा के द्वारा। पी मिश्रा, सॉरी एक मिनट, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए, बी मिश्रा के द्वारा। तेईस, बात करते हैं अनुशीलन समिति का गठन बंगाल में पी मिश्रा द्वारा किया गया था और इसका उद्देश्य था खून का बदला खून। अनुशीलन समिति की 500 शाखाएं खोली गई थी और इस समिति में हेमचंद्र दास कानूनगो को पेरिस भेजा गया और जिसने रूसी क्रांति निकोलस सैन फ्रांसिस्को से बन बनाना, क्या बनाना, बम बनाना सीखा था।
अगला है कि शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय के थे? तो शेख बहाउद्दीन जकारिया जो थे ये सुहारवर्दी संप्रदाय के थे। और सुहारवर्दी सिलसिला का स्थापना शिहाबुद्दीन सुहारवर्दी ने बगदाद में किया था। और सुहारवर्दी सिलसिले केंद्र मुल्तान में था और बहाउद्दीन जकारिया को इल्तुतमिश ने शेख उल इस्लाम की भी उपाधि दी थी। अगला है अड़तीस नंबर, भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगति कहाँ हुआ था? तो राजगिरी में। जब भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था उसके बाद चार बौद्ध संगति हुआ था, जिसमें पहला बौद्ध संगति राजगिरी में हुआ था और उसके धम, जिसको हम लोग धम्म संगति भी कहा जाता है। अगला देखते हैं चालीस नंबर, सॉरी उनचालीस नंबर, यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह के दरबार में हुआ था? तो यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश जो हुआ था ये हुआ था अकबर के दरबार में। किसके? अकबर के दरबार में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। और यूरोपीय चित्रकला के कुछ नमूने जो है वो पुर्तगालियों के माध्यम से अकबर के दरबार में पहुंचा था। चालीस नंबर प्रश्न देखते हैं, प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने शासन के सिद्धांत को राज्य के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत के समान प्रतिपादित किया था? तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। बलबन जो था, गयासुद्दीन बलबन गुलाम वंश का शासक था और इसने दिल्ली सल्तनत पर बारह सौ छियासठ में, कब? बारह सौ छियासठ ईस्वी से लेके बारह सौ छियासी तक शासन किया था। और शासन पद्धति को बलबन ने नवीन सांचे में ढाला और उसको लौंगिक बनाने का प्रयास किया। और इसका कहना था कि सुल्तान का हृदय देवी अनुकंपा का एक विशेष विधि है और इस कारण इसका अस्तित्व अद्वितीय है। और उसने सिजदा एवं पावोस की परंपरा को लागू किया, फारसी त्यौहार नवरोज का प्रारंभ करवाया और उसी के शासन व्यवस्था को लौह एवं रक्त नीति कहकर संबोधित किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं इकतालीस नंबर, दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार क्या कहलाते हैं? तो दक्षिण भारत के मंदिरों का जो आकर्षक द्वार है उसे गोपुरम कहते हैं। ऑप्शन नंबर दो। और हम बात करते हैं दक्षिण भारत के मंदिरों का आकर्षक द्वार तो गोपुरम कहलाता है। और पांडु कला वास्तुकला की विशेषता मंदिर नहीं आपूर्ति ये गोपुरम ही है। और गोपुरम जो है एक प्रकार का आयताकार भवन होता है जिस जिसका शिखर ऊपर की ओर चौड़ा और क्रमशः कम हो जाता है। अगला है कर्नाटक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो कर्नाटक वंश का अंतिम शासक हरि सिंह था। मिथिला के कर्नाटक वंश की स्थापना नान्यदेव ने की थी और इस वंश के अंतिम शासक हरि सिंह थे हरि सिंह थे जो कला एवं साहित्य के महान संरक्षक थे। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तैंतालीस, अब तक ऐसे कितने प्रधानमंत्री बने जो पहले राज्यसभा सदस्य रह चुके थे? तो अब तक टोटल चार प्रधानमंत्री ऐसे बने हैं जो राज्यसभा रह चुके थे, जिसमें सबसे पहला इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी थी, जो इंदिरा गांधी की बात करें उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ का इनका कार्यकाल था। उसके बाद एच डी देवगौड़ा दूसरे नंबर पे आए, इनका उन्नीस सौ छियानवे से लेके उन्नीस सौ संतानवे तक। उसके बाद आए आई के गुजराल, ये उन्नीस सौ संतानवे से उन्नीस सौ अंठानवे के बीच, अंठानवे। और उसके बाद डॉक्टर मनमोहन सिंह 2004 में। तो ये चारों ऐसे प्रधानमंत्री थे जो राज्यसभा सदस्य रह चुके थे। चौवालीस नंबर है, प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम लोकसभा के जो उपाध्यक्ष थे वो अनंत श्यानम अयंगर थे। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। जबकि अध्यक्ष की बात करें तो जी वी मावलंकर थे और सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला। पैंतालीस नंबर है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा वस्तु एवं सेवा कर को लागू किया गया? तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन जो है इसके द्वारा लागू किया गया है। दो हजार एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के द्वारा वस्तु एवं सेवा कर को लागू किया गया है। और जबकि एक सौवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है वो भारत बांग्लादेश भूमि हस्तांतरण से संबंधित है। इनमें से कौन समवर्ती सूची का विषय नहीं है? तो पुलिस जो है समवर्ती सूची का विषय नहीं है। पुलिस राज्य सूची का विषय है, जबकि अन्य तीनों आपका समवर्ती सूची का विषय है। अगला प्रश्न देखते हैं सैंतालीस नंबर, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सांसद वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन कर सकता है? तो ये आर्टिकल आपका तीन हो जाएगा। आर्टिकल तीन इसका करेक्ट आंसर है। संविधान का अनुच्छेद तीन के तहत संसद नए राज्य के निर्माण, वर्तमान राज्यों के क्षेत्र, सीमाओं या नामों में परिवर्तन कर सकती है। आर्टिकल एक में है संघ के नाम और राज्य क्षेत्र, दो में है नए राज्यों के प्रवेश तथा स्थापना, और तेरह आर्टिकल में क्या है, मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां। अगला देखते हैं अड़तालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? राष्ट्रपति का मासिक वेतन पाँच लाख रुपया है। दूसरा ऑप्शन है कि राष्ट्रपति का वेतन आयकर से मुक्त है। तीसरा है राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है। चौथा, राष्ट्रपति अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा कर सकते हैं। तो पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कथन सत्य नहीं है, तो सत्य आपका डी नहीं है। राष्ट्रपति का जो अनुच्छेद छिहत्तर है इसमें दिया है कि अंतर्गत दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति को दंड क्षमा कर सकता है, ये गलत दिया हुआ है, ठीक है। इसके लिए अनुच्छेद बहत्तर, राष्ट्रपति किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति को दंड को क्षमा करने और उसका प्रतिलंबन, परिहार और लघुकरण की शक्ति प्राप्त है, बहत्तर के तहत, ना कि छिहत्तर के तहत।
अगला देखते हैं, संविधान के विषय सूचियों में दिए गए विषयों के अतिरिक्त विषयों पर कानून कौन बना सकता है? तो संसद बनाता है। आर्टिकल 248 के अंतर्गत जो है संसद के अपशिष्ट विधायी शक्तियों के बारे में प्रावधान है और इसके अनुसार संसद को किसी ऐसे विषय के संबंध में जो समवर्ती सूची या राज्य सूची में उल्लेखित नहीं है उस विधि कानून बनाने के लिए इसको शक्ति प्रदान किया गया है। भारत के संविधान में केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन कौन सा अधिनियम है? तो अधिनियम 1935 का अधिनियम है। ये जो है भारत के संविधान में केंद्र एवं राज्यों के बीच किए गए शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 में दिया हुआ है। भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन व्यवस्था कब से लागू की गई? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1976 से। भूतपूर्व संसदों के सदस्य के लिए जो पेंशन व्यवस्था है 1976 से लागू की गई थी। बावन नंबर है, सौर मंडल का निर्माण निम्नलिखित में से किससे मिलकर होता है? तो सौर मंडल का निर्माण एक तो ग्रह, सूर्य, सूर्य, उपग्रह, उल्कापिंड सभी को मिलाकर होता है। सौर मंडल से ग्रह जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं उनके रास्ते किस आकार में फैले हैं? तो सौर मंडल के ग्रह जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं उनके रास्ते रास्ते किस आकार में फैले हैं? तो वो हो जाएगा दीर्घवृत्ताकार। सौरमंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं और ये रास्ते जो होते हैं दीर्घवृत्ताकार में फैले होते हैं जो कक्षा कहलाते हैं। चौवन नंबर प्रश्न है कि विश्व का सबसे गहरा भाग किस महासागर में स्थित है? तो विश्व का सबसे गहरा भाग जो मेरियाना गर्त है ये प्रशांत महासागर में स्थित है, जिसकी गहराई ग्यारह हजार बाईस मीटर है। एशिया को अफ्रीका से अलग करने वाली नहर का क्या नाम है? तो एशिया से जो अफ्रीका को अलग करती है वो नहर है आपका स्वेज नहर। अगला प्रश्न देखते हैं छप्पन नंबर, कश्मीर की घाटी कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी स्थित है। तो कश्मीर की घाटी, कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी ये तीनों आपका मध्य हिमालय या फिर जिसे लघु हिमालय कहते हैं उसमें स्थित है। मध्य हिमालय या लघु हिमालय पर्वत श्रृंखला में कश्मीर की घाटी, हिमालय का कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी स्थित है और इस क्षेत्र को पहाड़ी नगरों के लिए जाना जाता है। मसूरी, नैनीताल, रानीखेत जैसे पर्यटन स्थल भी लघु हिमालय के अंतर्गत ही आते हैं। निम्नलिखित में से किस चट्टान के परतों में खनिज का निक्षेपण या संचयन होता है? तो अवसादी चट्टान में होता है, ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट है। अवसादी चट्टान में जो है वो परतों में खनिज का निक्षेपण या संचयन होता है। अंठावन नंबर देखते हैं कि निम्नलिखित में से उस कृषि प्रणाली को दर्शाती है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है।
तो ये प्रश्न का आंसर है रोपण कृषि। रोपण कृषि जो है एक प्रकार का वाणिज्य खेती है और इस प्रकार की खेती में लंबे चौड़े क्षेत्र में एक ही फसल उगाई जाती है। रोपण कृषि उद्योग और कृषि के बीच एक अंतरापृष्ठ है। रोपण कृषि व्यापक क्षेत्र में की जाती है जो अत्यधिक पूंजी और श्रमिक की सहायता से की जाती है। इससे प्राप्त सारा उत्पादन उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है। उनसठ नंबर प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित में से किस दशक की जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक दर्ज की गई थी? तो 1911 से लेकर 1921 के बीच का जो जनसंख्या था वो ऋणात्मक दर्ज किया गया था, वृद्धि दर। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ सामान्य ताप पर अभिक्रिया करती है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा सोडियम। ऑप्शन नंबर इसका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सोडियम जो है वो सामान्य ताप पर जल के साथ अभिक्रिया करती है और यह कैसी धातु है? तो क्षार धातु है। सीडेराइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? तो सीडेराइट जो है ये आयरन का अयस्क है। सीडेराइट इसको लिखते हैं F E C O three और इसमें 48 प्रतिशत जो है आयरन होता है, चूँकि इसमें सल्फर और फास्फोरस अनुपस्थित रहता है और यह एक महत्वपूर्ण खनिज है। बासठ नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा गुण कार्बन डाइऑक्साइड को कोबाल्ट से भिन्न करता है? तो एक तो इसमें जो प्रकाश प्रकाश की उपस्थिति में जल से क्रिया, ये जो है ना, बस इतना ही का अंतर है। कार्बन डाइऑक्साइड और कोबाल्ट सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में जल के साथ अभिक्रिया करने के कारण अलग हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण में भाग लेता है जबकि कोबाल्ट नहीं लेता है। निम्नलिखित में से कौन परमाणु सिद्धांत के प्रस्तुतकर्ता के रूप में जाने जाते हैं? तो परमाणु सिद्धांत के प्रस्तुतकर्ता जॉन डाल्टन को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला देखते हैं, दूरबीन के लेंस में कौन सा कांच का प्रयोग किया जाता है? तो दूरबीन के लेंस में फिलेंट कांच का उपयोग किया जाता है। कैमरा, दूरबीन, ये विद्युत बल्ब में फिलेंट कांच का प्रयोग किया जाता है और दूरबीन का प्रयोग पृथ्वी से दूर की वस्तुएं, खगोलीय पिंडों को देखने के लिए भी किया जाता है। सस्ते आभूषण बनाने में उपयोग होने वाले रोल्ड गोल्ड निम्नलिखित में से किस अवयव का बना होता है? तो रोल्ड गोल्ड जो होता है वो बना होता है कॉपर प्लस एल्युमिनियम का। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा ए। इसमें कॉपर 90 परसेंट होता है और एल्युमिनियम 10 प्रतिशत होता है और इससे जो आभूषण बनते हैं वो सस्ते दामों में बिकते हैं। निम्नलिखित में सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील है, तो इस सभी में जो सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील है वो है एल्युमिनियम। एल्युमिनियम जो है सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील है। अगला देखते हैं सड़सठ नंबर, अजंता की गुफा निम्नलिखित में से किसके द्वारा निर्मित करवाया गया? तो अजंता की गुफा जो है वो गुप्त शासक के द्वारा निर्मित करवाया गया था।
एलोरा की गुफा जो हुआ था, एलोरा का गुफा किसने बनवाया था? तो ये बौद्ध के द्वारा था। एलिफेंटा का गुफा राष्ट्रकूटों के द्वारा था, अजंता का गुप्त शासक के द्वारा और कदरिया महादेव का मंदिर जो था ये चंदेल राजाओं के द्वारा। अब देखते हैं अड़सठ नंबर प्रश्न, कारगिल स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो कारगिल स्मृति दिवस जो है ये 26 जुलाई को मनाया जाता है। कारगिल स्मृति दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है क्योंकि यह दिवस जो है शहीद, इस दिन जो है कारगिल युद्ध में शहीद हुए भारतीय जवान के सम्मान के लिए मनाया जाता है। सेंट्रल एक्सटर्नल लेंजा डिपार्टमेंट किस देश की गुप्तचर संस्था है? तो सेंट्रल एक्सटर्नल लेंजा डिपार्टमेंट जो है ये चीन की गुप्तचर संस्था का नाम है, जबकि ब्यूरो ऑफ स्टेट सिक्योरिटी दक्षिण अफ्रीका की गुप्तचर संस्था है। ब्यूरो ऑफ स्टेट सिक्योरिटी कहाँ की? दक्षिण अफ्रीका के। अगला देखते हैं सत्तर नंबर, फेडरल असेंबली किस देश के संसद का नाम है? तो फेडरल असेंबली जो है ये हो जाएगा स्विट्जरलैंड का। किसका? स्विट्जरलैंड का है। अगर हम फ्रांस की बात करें तो इसका नेशनल असेंबली है, नेशनल असेंबली फ्रांस का है। और तुर्की के जो है ग्रैंड नेशनल असेंबली है, ग्रैंड नेशनल असेंबली तुर्की का है। और मिस्र का है पीपुल्स असेंबली, पीपुल्स असेंबली मिस्र का है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। भारत के प्रथम मुख्य फिल्म है, तो भारत के प्रथम मुख्य फिल्म जो है वो राजा हरिश्चंद्र है। ऑप्शन नंबर बी, भारत की प्रथम मुख्य फिल्म राजा हरिश्चंद्र है। अगर प्रथम बोलती फिल्म पूछे तो आलम आरा है। और पहली टेक्निकल फिल्म झांसी की रानी है। और प्रथम three D film my dear Kuttiyattan है, थ्री डी फिल्म। अगला है, भारत का पहला जीव मंडल निश्चय कौन सा है? तो भारत का पहला जीव मंडल निश्चय जो है वो नील नीलगिरी जीव मंडल निश्चय है और इसका स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। अगला देखते हैं, संकटापन्न जीव समुद्री गाय कहाँ पाई जाती है? तो संकटापन्न उत्पन्न जीव समुद्री गाय जो है ये मन्नार की खाड़ी में पाई जाती है। जो जो संकटापन्न जीव होते हैं वो कहाँ? मन्नार की खाड़ी में पाई जाती है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मानव और पर्यावरण के बीच अंत्योनय क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो इस प्रश्न का आंसर है प्रौद्योगिकी, ऑप्शन नंबर सी। मानव प्रौद्योगिकी की सहायता से अपने भौतिक पर्यावरण से अन्योन्य क्रिया करता है और यह महत्वपूर्ण नहीं है कि मानव क्या उत्पन्न और निर्माण करता है, बल्कि यह अत्यंत महत्वपूर्ण है कि वह किन उपकरणों और तकनीक की सहायता से इसका उत्पादन और निर्माण करता है। अगला प्रश्न है पचहत्तर नंबर, लाली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो लाली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है।
और ये अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे अवस्थित है और यहाँ यहाँ का पोनांग नृत्य जो है जनजातियों के द्वारा किया जाता है। हिंडकल परियोजना का संबंध घाट प्रभा से है। हिंडकल परियोजना का संबंध घाट प्रभा नदी पर बनाया गया है और इस परियोजना से संबंधित राज्य कौन है? कर्नाटक है, जो लाभान्वित होते हैं। अब यहाँ से मैथ और रीजनिंग का प्रश्न, इसका हम आंसर बता देते हैं। एक्सप्लेनेशन आपको Telegram पे pdf में मिल जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर आपका डी हो जाएगा। अठहत्तर नंबर प्रश्न जो है इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। उनासी नंबर प्रश्न का आंसर क्या सी हो जाएगा। और अस्सी नंबर प्रश्न जो है कि कुछ बल्ले गेंद हैं और सब छड़ियाँ गेंद है, तो इस प्रश्न का आंसर बी हो जाएगा। इक्यासी नंबर प्रश्न है कि यदि पत्थर को नीला कहा जाता है, नीले को पानी कहा जाता है, पानी को पेड़ कहा जाता है, पेड़ को बैग कहा जाता है और बैग को इंद्रधनुष कहा जाता है, तो, तो इंद्रधनुष को आकाश कहा जाता है, तो किताब ले जाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा इंद्रधनुष का, क्योंकि इंद्रधनुष को बैग कहते हैं। बेरासी नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित श्रृंखला में अगली संख्या कौन सी होगी? तो इस प्रश्न का आंसर दो सौ छप्पन हो जाएगा। माध्यमिका निकालना है आपको, मीडियन जिसको बोलते हैं, और मोड, इंग्लिश में इसको मोड बोलते हैं और मीडियन बोलते हैं, बहुलक और माध्यमिका, इसको कैसे निकालते हैं? तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच और पाँच, ठीक है, दोनों का पाँच ही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौरासी नंबर, उनतीस को बाइनरी में बदलिए। तो उनतीस को बाइनरी में कैसे बदला जाएगा? तो सबसे पहले आप इसे बना लीजिएगा। उनतीस को बाइनरी नंबर क्या होता है? जीरो होता है और वन होता है, यही दो नंबर बाइनरी नंबर होता है। इसे दो से लगाइए, वन टाइम्स में लगेगा कितना? चौदह। फिर यहाँ पे जीरो हो जाएगा क्योंकि ये फिर सात से सात दूना चौदह, सात लग जाएगा, दो से फिर कट जाएगा, एक तीन हो जाएगा, यानी कि टोटल आपका हो जाएगा वन वन जीरो वन, ये आपका बाइनरी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? पचासी का, सॉरी चौरासी का, इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पचासी नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी, तिहत्तर। छियासी नंबर प्रश्न क्या है कि निम्न में से कौन सा युग्म तीन युग्मों जैसा नहीं है? तो सही प्रमाणिक, उसके बाद डरा हुआ या फिर भयंकर, क्रूर, असभ्य, पूछना उत्तर, ये ऑप्शन डी जो है सबसे युग्म एक जैसा नहीं है। अगला है दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं? तो इसमें टोटल अट्ठारह त्रिभुज हैं। उसके बाद है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर अनुपस्थित अंक ज्ञात कीजिए, तो इस प्रश्न का आंसर तेरह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद नेक्स्ट है नवासी नंबर प्रश्न की चाल अलार्म तीन, चार, पाँच और आठ मिनट के अंतराल में बजती है, तो इसे कुछ नहीं करना है, एलसीएम के माध्यम से आप लोगों को इसमें निकाल लेना है। प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा, प्रातः आठ बजे। नब्बे नंबर प्रश्न का आंसर है कि इस ये रिलेशन से संबंधित है, इसका आंसर ए हो जाएगा भांजी। इक्यावन इक्यानवे नंबर प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा।
बिरानवे देखते हैं, सही विकल्प को चुनिए। उड़ीसी, उड़ीस, उड़ीसा, उड़ीसी, केरल। तो इसका केरल का क्या हो जाएगा? कथकली हो जाएगा। सबका नृत्य का नाम दिया हुआ है तो केरल का क्या है? केरल का कथकली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं तिरानवे नंबर, प्रथम दो शब्द के बीच के संबंध के आधार पर अनुपस्थित शब्द का पता लगाइए। वृत्त परिधि, तो वर्ग का क्या हो जाएगा? परिमाप हो जाएगा। फूल फली, तो पौधा क्या हो जाएगा? ये बीज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वेन आरेख निम्नलिखित वर्ग का सही ढंग से प्रतिनिधित्व करता है, आदमी, पिता और डॉक्टर। तो एक आदमी जो होगा वो पिता भी हो सकता है और डॉक्टर भी हो सकता है। तो आपका जो फिगर इसमें से बनेगा वो बी बनेगा। छियानवे नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। संतानवे का डी हो जाएगा। अंठानवे नंबर का क्या हो जाएगा? सी, अंठानवे का सी हो जाएगा। और निन्यानवे का बी हो जाएगा। हंड्रेड का देखते हैं, हंड्रेड का भी सी हो जाएगा, पाँच सौ दस। एक क्या एक सौ एक नंबर प्रश्न है और इसका आंसर हो जाएगा आपका एक सौ एक का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक सौ दो का डी हो जाएगा। एक सौ तीन देखिए कि यदि कोई व्यक्ति अपने सिर के बल दक्षिण की ओर मुंह किए खड़ा होता है तो बायां हाथ किस दिशा में होगा? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पश्चिम में। और 104 नंबर प्रश्न, ये भी डायरेक्शन से संबंधित प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण। उस शब्द को ज्ञात कीजिए जिसे फोटोसिंथेटिक शब्द में प्रयुक्त अक्षरों से नहीं बनाया जाता है। तो इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पॉड। दिए गए विकल्पों में से वह विकल्प चुनिए जो बनाया जा सकता है, डिस्कवरी। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा डिको, D E C O Y. अगला देखिए 107 नंबर, ए से जेड बड़ा है, वाई जेड से छोटा है, डब्लू जेड जेड डब्लू से बड़ा है, डब्लू एक्स से छोटा है, तो सबसे बड़ा कौन सा है? तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक्स। 108 नंबर प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और 109 नंबर प्रश्न का आंसर बी हो जाएगा। 110 का क्या हो जाएगा? 110 का डी हो जाएगा। 111 नंबर प्रश्न का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए। और 112 से लेकर 16 तक के लिए इसको आपको स्टेटमेंट को पढ़ना पड़ेगा, पहले फिगर ड्रॉ करना पड़ेगा, उसके बाद इसका आंसर आप बना पाइएगा। तो इस प्रश्न का आंसर हम आपको बता देते हैं, इसका बी हो जाएगा। 113 का आपका हो जाएगा ए ई। और 114 का आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। 115 का हो जाएगा सी। और 116 का डी हो जाएगा। 117 का भी डी हो जाएगा। और 118 का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, मंगलवार।
119 नंबर का बी हो जाएगा। 120 का भी बी हो जाएगा। देखिए ये सब का कोई ट्रिक नहीं है, ये सब आपको बनाना ही पड़ेगा। और 121 नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी। 122 का क्या हो जाएगा? 122 का भी बी हो जाएगा। 123 का भी आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 124 नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा सी। और 125 नंबर ये मैट्रिक्स को पूरा कर चार विकल्प में से एक उपयुक्त आकृति का चयन करें। तो छोटा करते हैं तभी समझ में आएगा। और इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा 125 का ऑप्शन नंबर ए, एक होगा। और देखिए 126 का क्या है, इसका मान निकालना है तो इस प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा। और 127 का डी हो जाएगा। 128 का क्या सी हो जाएगा। 129 का 400 आपका आंसर निकल के आएगा, देख लीजिए। और 130 का क्या हो जाएगा, 130 का भी आपका ए हो जाएगा, माइनस वन। समाप्त ही होने वाला है, कुछ प्रश्न और हैं। दस से दस, सोलह और चौबीस तीनों में से विभाजित होने वाली सबसे छोटी वर्ग संख्या क्या है? तो इस प्रश्न का आंसर जो आपका हो जाएगा ना ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, छत्तीस सौ। एक सौ बत्तीस नंबर प्रश्न का एक बार छोटा करते थोड़ा सा, तो इस प्रश्न का आंसर आपका बी हो जाएगा। एक सौ तैंतीस नंबर प्रश्न का डी हो जाएगा, डी ज्ञात नहीं किया जा सकता है। अगर हम इसकी आंसर की बात करें तो इसका आंसर ही नहीं आएगा ए बटा बी का। देख लीजिएगा एक बार निकाल के। वर्ष के चौंतीस का देख लीजिएगा, सिक्स का हो जाएगा छः वर्ष। एक सौ पैंतीस नंबर प्रश्न का आंसर जीरो हो जाएगा। और एक सौ छत्तीस का क्या हो जाएगा, एक सौ छत्तीस का भी डी हो जाएगा। एक सौ सैंतीस का सी हो जाएगा। एक सौ अड़तीस का भी सी हो जाएगा। एक सौ उनचालीस का आपका हो जाएगा सी। और एक सौ चालीस का भी सी हो जाएगा, देख लीजिए। और एक सौ इकतालीस का क्या हो जाएगा सी। एक सौ बयालीस का हो जाएगा ऑप्शन डी, डी। उसके बाद हो जाएगा एक सौ तैंतालीस का, एक सौ तैंतालीस का बी हो जाएगा, एक सौ तैंतालीस का बी हो जाएगा। एंड एक सौ चौवालीस नंबर प्रश्न जो है इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक सौ चौवालीस का ऑप्शन नंबर सी। एक सौ पैंतालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस का क्या हो जाएगा, एक सौ छियालीस का हो जाएगा ऑप्शन ए तीन वर्ष। और एक सौ सैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक सौ सैंतालीस का डी हो जाएगा छः सौ पच्चीस। एक सौ अड़तालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
और एक सौ उनचास का देख लीजिए, एक सौ उनचास का क्या है, एक सौ उनचास का बी हो जाएगा। और एक सौ पचास एंड लास्ट प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर आपका एक सौ दस निकल के आएगा। तो ये हमारा लास्ट, कल एक, एक practice set और आएगा, उसके बाद फाइनली ये पंद्रह practice set का सीरीज समाप्त हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।